मैं मानता हूँ कि इस बजेट की विशेषता यह है कि हमारे आम आदमी के जीवन में जो एर पोलुशन, वाटर पोलुशन के समस्या गंबीर है वो ग्रीन एप्रोच के कारण निश्चित रुप में हमारे क्वालिटी लाइप में काफी बड़ा सुधार होगा। बहुत अच्छा बजेट निर्मला जी ने दिया है, मैं उनका बहुत-बहुत अभिन्दन करता हूँ और यह बजेट प्रदान मंत्री मोदी जी के नेत्रूत्व में हिंदुस्तान को भविश्य में प्रगित्वर विकास की और ले जाएगा। अबारत के वित्तमंत्री निर्मला सचारा मंजी ने और इंफरो स्ट्रूर्च्चर को हाइस प्रयिटी दिया है। हमारा बजेट भी काफी बड़ा हुआ है। जिसके कारण आने वाले समय में हिंदूस्तान के रोड इंफरो स्ट्रूर में है। जो हमने निर्धार वेक्ते किया कि वर्ड स्टैंडर्ड के रोड बनेंगे वो उद्धिष्ट हम निश्चित रुप से पूरा कर सकेंगे ग्रीन एनर्जी ग्रीन पावर हर जगप और जो ग्रीन बात के उलेक किया गया वो हमारी एकालोजी और इन्वार्मेंट को प्रोटेक करने के दुट्टे से एक बहुत बड़ी पहल है मैं मानता हूँ कि इस बजेट की विश्चिता यह है कि हमारे आम आदमी के जीवन में जो एर पॉलूशन वाटर पॉलूशन के समस्या गंबीर है वो ग्रीन एप्रोच के करण निश्चित रुप में हमारे क्वालिटी लाइफ में काफी बड़ा सुधार होगा मेडिल क्लास के बारे में सोचैने ही जाता था इस बार पहरी बार मेडिल क्लास को भी काफी रहत दी गई है गाव गरीब मजदूर और किसान का कल्यान करने वाला और प्रधान मंत्री मोदी जी के नितरुतों में आत्मंदिर बर भारत का सपना पूरा करने वाला और हिंदुस्तान को वर्ल्ड की एकोनॉमी में एक सुपर एकोनॉमिक पावर बनाने के लिए ले जाने वाला ऐसा ये बज़ेट है स्क्रैपिंग के लिए जो विशेश रुप से हमारी रिसाइक्लिंग इंडस्ट्री थी उसके बारे में राज्य सरकार और भारत सरकार दोनों जगब अब नई गाड़ी आएगी जिससे प्रदूशन कम होगा और निश्चित उसे स्क्रैपिंग के कारे को भी काफी बड़े से शुरुवात हो जाएगी बहुत अच्छा बजेट निर्मला जी ने दिया है मैं उनका बहुत-बहुत अभिन्दन करता हूँ और ये बजेट प्रदान मंत्री मुदी जी के नेत्रूत्व में हिंदुस्तान को भविश्य में प्रगित्वर विकास की और ले जाएगा ऐसा विश्वास्वेक्त करता ह बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्कार